हंड्रेड परसेंट ये खतरनाक होगा। कोई मोदी जी का ये इन पर अंकुश लगाना चाहिए। ये देश का खतरा बन के आई है और ये 2024 में ये कुछ करके जाएगी, ये आप समझ लीजिए। ये ये देश के लिए बहुत घातक है, एक मिसाइल की तरह है, कम ब्लास्ट करेगी ये कोई नहीं जानता। ये तो बहुत मैंने क्या कहा जाए इसके बारे में, ये ढोंग कर रही है, बिल हंड्रेड परसेंट ये ढोंग कर रही है कि मैं कैसे बच के रहूं, और ये ढोंग नहीं करेगी तो ये बचेगी नहीं, पुलिस उठा के जेल भेज देगी। ये ढोंग कर रही है कि मैं सच्चा हिंदू बन गई हूँ, मैं हिंदू के रीति रिवाज से जी रही हूँ। तो ये हिंदुस्तान के हिंदू पता ना इनके छत्र छा क्यों है, ये नहीं जानते कि भारत क्या हिंदुस्तान के हिंदू खतरे में है, आप पाकिस्तानी जो आई है ये सुरक्षित में है। देखिए सीमा जो है ये भारत की खोखला करना चाहती है, और ये जो आपने बोला कि ये एपी सिंह जो है एडवोकेट है, ये पता नहीं इसको कौन सर्टिफिकेट दे दिया कि एडवोकेट बन गया, ये एडवोकेट के लायक नहीं है। जब ये जानता है कि ये देशद्रोही है, इनलीगल से आई है, तो इसकी मकान बना कर देना, लोगों से चंदा इकट्ठा करना, इसको फिल्म इंडस्ट्री में देना, तो ये सरेआम जो है ना, ये भारत की ये खुशी नहीं है, ये भारत की शर्मसार ये कर रही है और ये भारत के लिए ठीक नहीं है। देखिए सिल्वर बटन देने के मतलब नहीं है ये, ये इसको आप जैसे लोगों ने, मीडिया ने इसको पॉपुलर बना दिया, नहीं तो ये पॉपुलर नहीं थी। ये तो एक आतंकवादी की तरह आई है और आज नहीं तो कल तक पोल खुल ही जाएगा। मैं तो बार बार यही कहता हूँ, योगी और मोदी जी से भी कहता हूँ, मैं अपने गृह मंत्री अमित शाह जी से भी रिक्वेस्ट करके कहता हूँ कि सबसे पहले इसको अरेस्ट किया जाए और जो इसकी जो फेवर में है उनको भी अरेस्ट किया जाए, इन लोगों को कैद किया जाए, नहीं तो कल हो ना हो एक एक रिपोर्ट जो है ना ये पाकिस्तान भेजेगी और ये पाकिस्तान के लिए जो है चाल है कि इसको जो सीमा हैदर को भारत में भेजना, मैं तो यही कहूँगा। देखिए एफ आई आर तो और पता ना किया है कि नहीं किया है, पेपर आपके पास एविडेंस नहीं है कि हम कैसे कर सकते हैं। हम तो कहेंगे कि हम तो मोदी जी पर कर दिए, हमने हम राहुल गांधी पर एफ आई आर कर दिए, कोई एविडेंस नहीं है, उसको हम मान्य नहीं करते हैं। जो एविडेंस हमको कहता है, जो उसका प्रूफ है हमारे पास, उस पर हम काम करेंगे। नहीं, इस पर कोई इनके पास प्रूफ नहीं है कि उनके घर के लोग एफ आई आर किया, उनके हस्बैंड या एफ आई आर किया या उनका भाई एफ आई आर किया, तो एफ आई आर की कॉपी इनके पास है कि हम बोल सकते हैं नहीं है, किसी के पास नहीं है। मगर ये भारत के लिए शर्मसार है कि इनको भारत में रखा गया है, इनको तो जहाँ जेल जेल में रहना चाहिए, आज वो छूटा खजाना घूम रही है, इसमें ज़रूर कोई ना कोई चाल है। देखिए ये जब बच्चे के यहाँ एडमिशन नहीं हो रहा, ये किस हिसाब से एडमिशन होगा?
आ, कोई भी जाएगा तो आधार कार्ड प्रूफ में अभी लगेगा, कौन सी क्लास में जाएंगे उनके जो मार्कशीट लगेगा। तो इस बच्चे लोगों का ना मार्कशीट है, ना कोई आधार कार्ड है, ना कोई प्रूफ है, और फर्जी इनलीगल के तरह से हमारे देश में आई है। तो अब तो सीमा हैदर पे भी हमारा जो है ना नहीं है, अब तो हमारा एपीजी पर, का नाम है, एपी सिंह पर भी हमारा शक होने लगा है, पता नहीं ये भी भारत का है कि नहीं। तो बच्चों को ये भविष्य है कि इनको जो है ना पाकिस्तान भेज दो, और नहीं तो इन लोगों को जेल के सलाखों के अंदर करो और बच्चे को भेजो। और जब ये जेल के अंदर जाएगी तो ये दूध का दूध और पानी का पानी सामने नजर आने लगेगा कि वाकई में ये क्रिमिनल है आ, कि ये सही तरीके से आई है। ये प्यार नहीं है, एक धोखा है। और ये भविष्य भारत के लिए बहुत बड़ा शर्मसार है कि इनके जो भारत आ, आ, वो छत्र छां दे रही है, मगर ऐसा नहीं करना चाहिए भारत के आ, लोगों को। मगर भारत के लोगों को ये करना चाहिए कि जहाँ से आई हो वहाँ चला जाओ, और नहीं तो इसको जेल भेज देना चाहिए। और इस पर पूरा सबूत होना चाहिए कि भाई इनलीगल आई है तो शारजा गई है, शारजा से जो नेपाल गई है, नेपाल से इनलीगल फर्जी तरह से, वो फर्जी के आधार पर इसको जेल भेज देना चाहिए। जो बिना फर्जी आधार कार्ड बना कर देखिए तीन साल के उम्र बढ़ाने के बाद ये क्या नाम है इनका, आजम खान का लड़का को, आ, उनकी पत्नी को, उनको जब जेल भेज आ, भेजा गया तीन साल सिर्फ उम्र बढ़ाने के चक्कर में, तो ये इनलीगल है, तो इनको क्यों नहीं जेल भेजा जा रहा है? इसके मतलब ये क्या है? इसलिए कि तो सोच रहे हैं कि, कि एक मुसलमान आई है उसको हमने हिंदू बना दिया, तो ये हिंदू बनाने में इनको खुशी हो रही है।
अच्छा।
और जिस दिन ये हिंदू जो है ना भारत में जब बम ब्लास्ट पर ए, करेगी तो किसी को ये हिंदू जो कह रहे हैं ना कि मेरा भाभी है, अब मैं उनका देवर है, नहीं ये भाभी नजर आएंगे, नहीं ये देवर नजर आएंगे। हंड्रेड परसेंट ये खतरनाक होगा। कोई मोदी जी का ये इन पर अंकुश लगाना चाहिए। ये देश का खतरा बन के आई है और ये 2024 में ये कुछ करके जाएगी, ये आप समझ लीजिए। ये ये देश के लिए बहुत घातक है, एक मिसाइल की तरह है, कम ब्लास्ट करेगी ये कोई नहीं जानता। ये तो बहुत मैंने क्या कहा जाए इसके बारे में, ये ढोंग कर रही है, बिल हंड्रेड परसेंट ये ढोंग कर रही है कि मैं कैसे बच के रहूं, और ये ढोंग नहीं करेगी तो ये बचेगी नहीं, पुलिस उठा के जेल भेज देगी। ये ढोंग कर रही है कि मैं सच्चा हिंदू बन गई हूँ, मैं हिंदू के रीति रिवाज से जी रही हूँ। तो ये हिंदुस्तान के हिंदू पता ना इनके छत्र छां क्यों है, ये नहीं जानते कि भारत क्या हिंदुस्तान के हिंदू खतरे में है, आप पाकिस्तानी जो आई है ये सुरक्षित में है। देखिए सीमा जो है ये भारत की खोखला करना चाहती है, और ये जो आपने बोला कि एपी सिंह जो है एडवोकेट है, ये पता नहीं इसको कौन सर्टिफिकेट दे दिया कि एडवोकेट बन गया, ये एडवोकेट के लायक नहीं है। जब ये जानता है कि ये देशद्रोही है, इनलीगल से आई है, तो इसकी मकान बना कर देना, लोगों से चंदा इकट्ठा करना, इसको फिल्म इंडस्ट्री में देना, तो ये सरेआम जो है ना, ये भारत की ये खुशी नहीं है, ये भारत की शर्मसार ये कर रही है और ये भारत के लिए ठीक नहीं है। देखिए, सिल्वर बटन देने के मतलब नहीं है ये, ये इसको आप जैसे लोगों ने, मीडिया ने इसको पॉपुलर बना दिया, नहीं तो ये पॉपुलर नहीं थी। ये तो एक आतंकवादी की तरह आई है और आज नहीं तो कल तक पोल खुल ही जाएगा। मैं तो बार बार यही कहता हूँ, योगी और मोदी जी से भी कहता हूँ, मैं अपने गृह मंत्री अमित शाह जी से भी रिक्वेस्ट करके कहता हूँ कि सबसे पहले इसको अरेस्ट किया जाए और जो इसकी जो फेवर में है उनको भी अरेस्ट किया जाए, इन लोगों को कैद किया जाए। नहीं तो कल हो ना हो एक एक रिपोर्ट जो है ना ये पाकिस्तान भेजेगी और ये पाकिस्तान के लिए जो है चाल है कि इसको जो सीमा हैदर को भारत में भेजना, मैं तो यही कहूँगा। देखिए, एफ आई आर तो और पता नहीं किया है कि नहीं किया है, पेपर आपके पास एविडेंस नहीं है कि हम कैसे कर सकते हैं। हम तो कहेंगे कि हम तो मोदी जी पर कर दिए, हमने हम राहुल गांधी पर एफ आई आर कर दिए, कोई एविडेंस नहीं है, उसको हम मान्य नहीं करते। जो एविडेंस हमको कहता है, जो उसका प्रूफ है हमारे पास, उस पर हम काम करेंगे। नहीं, इस पर कोई इनके पास प्रूफ नहीं है कि उनके घर के लोग एफ आई आर किए, उनके हस्बैंड या एफ आई आर किया है या उनका भाई एफ आई आर किया है, तो एफ आई आर की कॉपी इनके पास है कि हम बोल सकते हैं नहीं है, किसी के पास नहीं है। मगर ये भारत के लिए शर्मसार है कि इनको भारत में रखा गया है, इनको तो जहाँ जेल जेल में रहना चाहिए, आज वो छूटा खजाना घूम रही है, इसमें ज़रूर कोई ना कोई चाल है। देखिए, ये जब बच्चे के यहाँ एडमिशन नहीं हो रहा, ये किस हिसाब से एडमिशन होगा? कोई भी जाएगा तो आधार कार्ड प्रूफ में अभी लगेगा, कौन सी क्लास में जाएंगे उनके जो मार्कशीट लगेगा। तो इस बच्चे लोगों का ना मार्कशीट है, ना कोई आधार कार्ड है, ना कोई प्रूफ है, और फर्जी इनलीगल के तरह से हमारे देश में आई है। तो अब तो सीमा हैदर पे भी हमारा जो है ना नहीं है, अब तो हमारा ए पी जी पर का नाम है, ए पी सिंह पर भी हमारा शक होने लगा है, पता नहीं ये भी भारत के है कि नहीं है।